राश्ट्रिय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशक्षन परिशत के केंद्रिय शैक्षिक प्रध्योगी की संस्थान के रीडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुते रागों के संक्षिप्त परिचे सहित रागों की स्वर्मालिका और स्वर्मालिका पर आधारित रचनाओं क आधर्श गायन को प्रस्तुत करती शंखला राग रस बरसे आधर्श गायन को प्रस्तुत करती शंखला राग रस बरसे नमस्कार साथ्यू राग रस बरसे इस शंखला में आधर्श गायन को प्रस्तुत करती शंखला राग रस बरसे आप सब का स्वागत है संगीत के अध्यापक और संगीत के विद्यार्थी ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि ये संगीत की पाथ्य पुस्तके संगीत शिक्षन में महत पून भूमिका अधा करती है अध्यापक गण पुस्तकों की साहता से विद्यार्थियों को लग भग सभी पाठ सिखा सकते हैं जैसे सरगम क्या है स्वर किसे कहते हैं कोमल स्वर और तीवर स्वरों की परिभाशा क्या है वादी और समवादी स्वरों का अर्थ क्या है थाट की परिभाशा राक की परिभाशा राक की जातियां आरोह अवरोह पकड का ज्यान आधी पुस्तकों की सहाय से सीखा जा सकता है किन्तो अध्यापकों को सबसे अधिक कठिनाई आती है रागों की सर्गम को सिखाने में रागों की सर्गम का गे रूप विद्यार्थियों को पुस्तोकों के द्वारा सुनाया नहीं जा सकता क्योंकि उसके लिए रागों की सर्गम को गा कर प्रस्तुत करना जरूरी होता है इसलिए ये आवश्चक्ता अनुभव की गई कि रागों की सर्गम की आदर्श गेयर रूपों को आडियो बुक्स यनि कैसेट पर ध्वनी पुस्तकों के रूप में तैयार किया जाए इन ध्वनी पुस्तकों के नर्मान के दौरान ये भी अनुभव किया गया कि रागों की प्रचलित बंदिशों का कत्थे बहुत ही पुराना है इसलिए बंदिशों की कत्थे को समसामाई करने का प्रयाज भी किया गया है पंडित विश्णू नरायन भातखंडे जी द्वारा रचित रागों की स्वर्मालेकाओं पर आधारित बंदिशों अर्थात रचनाओं का कत्थे देश भक्ती पर्यावरन जागरण नैतिक शिक्षा सामाजिक ज्यान आधी विश्यों से अलंकरत किया गया है संगीत के अध्यापकों और विद्यार्थियों से अनुरूद है कि वे शिक्षन के दौरान इंद्वरी पुस्तोकों का उप्योग साहक सामगरी के रूप में करें अब आईए हम सब शामिल हो जाएं इस संगीत मैं यात्रा में और सुने शंकला राग रस बरसे राग रस बरसे राग रस बरसे राग विभास राग विभास की उत्पत्ती भैरव थाट से हुई है इस राग में रिशब और धैवत यानि रे और धव ये दोनों स्वर कोमल प्रियोग किये जाते हैं इसमें मध्यम और निशाद अर्थाद म और नी ये दोनों वर्जित स्वर हैं अर्थाद ये दोनों स्वर इस राग में प्रियोग नहीं किये जाते और अवरों में पांच स्वर प्रियोग किये जाते हैं इस प्रकार इसके आरोह और अवरोह में पांच पांच स्वरों के प्रियोग होने के कारण इस राग की जाती औरव औरव है इसका वादी स्वर्ब धैवत यानी धह है और समवादी स्वर्ब रिशब यानी रे है इस राग का गायन समय प्राता काल है राग विभास के आरोह और पकड इस प्रकार है सबसे पहले सुनिये आरोह सारे गार पार धार सार और अब आवरोह सार्दार पार गारे सार इस राग की पकड इस प्रकार है पार पार गार गारे सार अब प्रस्तुत है राग विभास की स्वर्मालिका जो तीन ताल मध्धिलाय में निबद्ध है इसमें सुलह मात्राएं होती हैं पहले प्रस्तुत है इस राग की स्वर्मालिका की स्थाई गापपध्धापपगारिसा गापापधापकारिषा सर इरिसा hmm पापादासादापा सासारीरिसा पापादासादापा गापादापा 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 गापादाप अब प्रस्तु थे इस स्वर्मालिका का अंतरा का अब जान से स्वर्मालिका सिर्ण का अब जान सारिसार और अब जारे सकत्ता है गापपदा पाप गापगरिशा गापपदा पापगरिशा अभी आपने सुनी राग विभास की स्वर्मालिका अब सुनी इसी स्वर्मालिका पर आधारित एक रचना बोल हैं सूरज की किरणे आती हैं पहले प्रस्तुत है इसकी स्थाई सूरज की किरणे आती है सूरज की किरणे आती है सारी कलियां खिल जाती है सूरज की किरणे आती है सूरज की किरणे आती है इस रचना का अंतरा अंधकार सब खो जाता है सब जग सुन्दर हो जाता है सब जग सुन्दर हो जाता है सूरज की किरणे आती है सूरज की किरणे अभी आपने सुनी राग विभास की स्वरमालिका साथ ही सुनी इस स्वरमालिका पर आधारित रचना हुआ आप राग रस बर्से राग रस बर्से राग रस बर्से आखरत्रश्योर palabras आखरत्रुदिण करह भूल आखरत्रुदिण